दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को नागपंचमी की हार्दिक शुभकामनाएं और आपके पूरे परिवार को भी इस बेहतरीन त्यौहार की हार्दिक शुभकामनाएं। उसके बाद दोस्तों अगर आप गांव में हैं या फिर शहर में भी ज़्यादातर मनाया जाता है, आपने गुड़िया का त्यौहार ज़रूर देखा होगा जो कि नागपंचमी में ही मनाया जाता है, इसी में छुपा है। लेकिन यह रहस्य थोड़ा चुपके है। नागपंचमी को सब लोग जानते हैं, लेकिन ये करते तो बहुत लोग हैं और धीरे धीरे लेकिन ये कम हो रहा है। और पहले तो बहुत चलता था, लेकिन कभी आपने क्या ये सोचा है कि गुड़िया का त्यौहार क्यों मनाया जाता है? क्या ऐसा कैसा रीज़न क्या है ऐसा रीज़न? आज आप लोगों ने क्या ये बात सोची? अगर सोची है ये बात तो कमेंट कीजिए कि हाँ आज मैंने सोची थी, क्योंकि आज ही तो गुड़िया का त्यौहार है, यानी नागपंचमी का त्यौहार है। तो चलिए जानते हैं इसके पीछे एक रहस्य है, उस रहस्य को पहले समझते हैं, इस छोटे से रहस्य को, तभी आप समझ पाएंगे कि ये गुड़िया का त्यौहार क्यों मनाया जाता है। Let's go. दोस्तों यह रहस्य दो लोगों के बीच से शुरू हुआ। एक राजा था और एक नाग था। राजा का नाम था राजा परीक्षित और नाग का नाम था हाँ तक्षक। नाग का नाम था तक्षक। इन दोनों के बीच पता नहीं क्या हुआ तो जो तक्षक नाग था उसने राजा परीक्षित को डंक मार दिया, मतलब उसे डस लिया और राजा परीक्षित की मौत हो गई। समय बीतने के बाद जो तक्षक नाग था उसकी चौथी पीढ़ी में एक कन्या राजा परीक्षित के यहाँ ब्याह के रूप में गई, बहू के रूप में गई। लेकिन जो रहस्य था, एक बार उसने क्या किया, जो कन्या गई तक्षक के यहाँ से, जो कन्या ब्याह में गई राजा के यहाँ, तो उसने इस रहस्य को, जो रहस्य था कि तक्षक ने राजा परीक्षित को डांग मारकर उनकी हत्या कर दी, उसने एक महिला को बता दिया। लेकिन उस महिला से एक शर्त रखी कि आप यह बात और किसी को मत बताना, बस आप ही रखे रहना और किसी को बताना नहीं। लेकिन उस महिला ने एक और महिला को बता दिया और उससे यह कहा, मतलब उस महिला ने उससे यह कहा कि आप यह बात और किसी को मत बताइएगा। लेकिन धीरे धीरे उसने उसको बताया और यही कहा कि आप किसी को मत बताइएगा। धीरे धीरे यह बात पूरे नगर में पहुंच गई, पूरे नगर में फैल गई। और इसी बात के और इसी बात पर तक्षक के तत्कालीन राजा ने उन सभी औरतों को चौराहे पर इकट्ठा किया। क्यों इकट्ठा किया? क्योंकि उन्होंने स, स, समय बीतने पर तक्षक के तत्कालीन राजा ने सभी औरतों को चौराहे पर खड़ा करके सभी को पिटवा दिया और उनकी मृत्यु हो गई। क्यों पिटवा दिया आपको पता है, क्योंकि उन्होंने एक दूसरे को यह बात कह के फैलवा दी थी, इसीलिए उन्होंने चौराहे पर खड़ी करके गांव की पूरी औरतें, जितनी भी औरतें थी, सभी को पिटवा दिया। और इसी तरह गुड़िया का पर्व यहीं से स्टार्ट होता है। इसी की याद में जब इतने लोगों की मृत्यु हो गई, तब इसी की याद में बहुत लोग ये गुड़िया का पर्व मनाते हैं। लेकिन किसी को पता नहीं था, बहुत कम लोगों को पता था। तो मैंने सोचा आप लोगों को इससे अवगत करा देना चाहिए था। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताएं कमेंट में। अगले वीडियो किस पर आनी चाहिए ये भी ज़रूर बताएं।